हाई दोस्तो मैं सुखवेर और आज की इस क्लास में हम सीखेंगे आय मात्रा के साथ तीन अक्षर वाले हिंदी नामों को अंग्रेजी में लिखना अगर आपको अंग्रेजी में नाम लिखने पड़ने नहीं आते हैं तो बने रहिए आप इस वीडियो के अंत तक आज की इस हम आपको सिखाएंगे आय मात्रा वाले नामों को अंग्रेजी में कैसे लिखें अगर वीडियो समझ में आती है तो मैं आपको एक नाम देता हूं सैलेस सैलेस को अंग्रेजी में लिखकर हमें कॉमेंट कीजिए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में डैल आइकन भी दबा दीजिए सैतान सै से लिखेंगे S, H I की मात्रा के लिए A, I हम दोनों जगे क्या लिखते हैं A, I अब यहाँ पर I की मात्रा है सपे तो स से लिखते हैं S, H और I की मात्रा के लिए A, I, T, T से लिखेंगे T, A और नसे N लास्ट टक्चर में हम कदिदी A नहीं लगाते हैं अगर A की मात्रा है तब हम A लगाएंगे या अन्य कोई मात्रा है तो मात्रा के इसाब से लगाएंगे S, H, A, I T, A, N सैतान रहे दास रहे से लिखेंगे R, A, I यानि रखे लिए R और A की मात्रा के लिए A, I दासे लिखेंगे D, A और ससे S R, A, I D, A, S रहे दास वय भब वह से लिखते हैं हम V A की मात्रा के लिए A, I भसे लिखेंगे B, H, A और वह से V V, A, I B, H, A V बयभव सयद सय से लिखेंगे S, A, I यासे लिखेंगे Y, A दसे लिखेंगे D S, A, I Y, A, D सयद कैलास कैसे लिखेंगे K, A, I लासे लिखेंगे L, A और श से लिखेंगे S, H K, A, I L, A, S, H कैलास भैराव भैसे लिखेंगे B, H, A, I रसे लिखेंगे R, A और वह से लिखेंगे V B, H, A, I R, A, V भैराव मैदान मैसे लिखेंगे M, A, I दासे लिखेंगे D, A नसे लिखेंगे N M, A, I D, A, N मैदान सैतान सै से लिखेंगे S, H, A, I दासे लिखेंगे T, A नसे लिखेंगे N S, H, A, I T, A, N सैतान सदाईव स से लिखेंगे S, A दासे लिखेंगे D, A, I और वह से लिखेंगे V S, A, D, A, I, V सदाएब बैठक बैसे लिखेंगे बी ए आई ठसे लिखेंगे टी एच ए और कसे के बी ए आई टी एच एके बैठक पैदल पैसे लिखेंगे पी ए आई दसे लिखेंगे डी ए लसे लिखेंगे एल पी ए आई डी ए एल पैदल मैदान मैं से लिखेंगे M, A, I दा से लिखेंगे D, A और न से लिखेंगे N M, A, I, D, A, N मैदान तयार तय से लिखेंगे T, A, I या से लिखेंगे Y, A और रसे R T-A-I-Y-A-R तयार हैरान है से लिखेंगे H-A-I रा से लिखेंगे R-A और न से लिखेंगे N H-A-I-R-A-N हैरान तयरना तय से लिखेंगे T-A-I रसे लिखेंगे R अब यहाँ पर हम A नहीं लगाएंगे क्योंकि लास्ट अक्चर पर A की मात्रा है तो हम न पर N के बार A लगाएंगे न से लिखेंगे N और A की मात्रा के लिए A अगर लास्ट अक्चर पर किसी की भी मात्रा है तो दूसरे पर कोई मात्रा नहीं तो हम a नहीं लगाते हैं तो टी ए आई आर एन ए टेरना तैनात तैसे लिखेंगे टी ए आई ना से लिखेंगे एन ए और तसे फिर टी टी ए आई एन ए टी तैनात बैठनाा बैस से लिखेंगे B A I ठसे लिखेंगे T H और न से लिखेंगे N A अब यहाँ पर ठपें हम टी, H के बाद A नहीं लगाएंगे क्योंके ना पि आकी मातरा है तो N के बाद A लगा दाएंगे ठीक है B A I T H N A बैठना फैसला फैस से लिखेंगे P-H-A-I, स से लिखेंगे S और ला के लिए L-A P-H-A-I, S-L-A, फैसला गवया, गस से लिखेंगे G-A, Y से लिखेंगे V-A-I, या से लिखेंगे Y-A G-A-V-A-I, Y-A, गवया, डकायत, ड से लिखेंगे D-A, कैस से लिखेंगे K-A-I, और तसे T D-A-K-A-I-T, डकायत, बैंगन, बैंगन से लिखेंगे B-A-I, न से लिखेंगे N गस से लिखेंगे G-A, और न से N B-A-I-N, G-A-N, बैंगन, हैत, है से लिखेंगे H-A-I, या से लिखेंगे Y-A, और तसे T H-A-I-Y-A-T, हैत, पैदान, पैस से लिखेंगे P-A-I, दा से लिखेंगे D-A-N, पैदान P-A-I-D-A-N, पैदान, हैवान, है से लिखेंगे H-A-I, वा से लिखेंगे V-A, और न से N H-A-I-V-A-N, हैवान, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए